हाई कोट ने नाबालिक बेटी को लिवर डोनेट करने की अनुमती दे दी है नाबालिक अपने पिता को अंगदान करेगी मध्यप्रदेश का ऐसा पहला मामला है जब नाबालिक का अंगदान किया जॉएगा इन दौर के विशेश जुपिटर हॉस्पिटल में जंदगी और मौत के बीच जंग लड़ रहे शिवनारायन बाथम ने कियाची का हाई कोट में दायर की थी जिसमें उनकी नाबालिक बेटी के द्वारा उन्हें अपना लिवर डोनेट करने को अनुमती देने की मांग की थी जिसमें कोट ने नाबालिक को अंगदान की अनुमती देती हैं वही नाबालिक को अंगदान अनुमती देने का यह मध्यप्रदेश का पहला मामला है वही इसके लिए मैडिकल बोर्ट के द्वारा भी अनुमती दी जा चुकी है नियायले के इस फैसले के बाद अब नाबा जबलपूर में बैठे हैं, इसमें ये सुनवाई हुई है कि उसको तुरंत जो लिवर ट्रांस्प्लांट की सरजरी है उसको एतियार के साथ सावधानी से पूरे मेडिकल टीम के सरक्षन में की जाए जल से जल ये डायरेक्शन दिये हैं और डेटेल ओडर का मुझे शाम का ब पर्सों से इस समस्या से गरशित है, दूसरा इसमें जब मेरे पास ही आए, तेरा तारिक को ये दोफर को मेरे पास आए और उन्हें ने बताये कि मुझे ऐसी समस्या है और मेरी बेटी जो की नाबालिक है, वो मैं जे लिवर का पाड या डोनर के रूप में डोनेट करना च गई और मानने उच्छनियाले में पस्टू की गई है, interliction लेकर next day की शुनवाई करवाए। फिर उसमें आगे जैसा जैसा उसमें medical board और medical committee की गठीद की गई है. फिर उसके बाद में कमिशनर जो है घोपाल मेडिकल वहां से भी रिपोर्ट भुलवाई गी जिसके बाद जो सुनवाई हुई आज उसमें मेडिकल बोर्ड और जो रिपोर्ट से आई है उसके अकॉर्डिंग आज कंसिडर किया गया है